दोस्तों कुछ इस तरह की वीडियो आपको सोसल मीडिया पर दिख जाती होगी हर दो तीन महीनों में और हमको लगता है कि गौवर्मेंट बहुत ही अच्छा काम करने लग रही है हमारे इस देश के लिए और इस समाज के लिए पर क्या है इस डार्क सीक्रेट का राज आएए देखते हैं इस वीडियो में और समपोंड रूप से समझते हैं कि गौवर्मेंट की क्या काली सच्चाई है इस वीडियो के पीछे अब दोस्तों ये एक बहुत बड़ा ही मुद्दा है अलकोहल यानि दारूगा क्योंकि इसके वज़े से ये बहुत सारे लोगों की मौत हो जाती है हर दो तीन महिनों में हजारों की संख्या से लोगों की मौत होती है हर अलग-अलग स्टेट्स में पर ये एक न्यूस चैनल और कुछ अकबारों में हेडलाइन ही बनी होती है इस चीज के बारे में कोई बात नहीं करता है चाये वह पुलिस प्रसासन हो या फिर उस स्टेट की गौवर्मेंट हो और इसी के वज़े से बहुत सारी माएं अपने बेटों को खो देती है पर इस चीज के बारे में कोई प्रोटेस्ट नहीं करता है कोई इस चीज के बारे में आवाज नहीं उठाता है और अगर इतना ही बड़ा मुद्दा है तो गॉर्मेंट इसको क्यों नहीं बैन कर देती है पर क्यों नहीं बैन कर देती है इसके पीछे ही एक बहुत ही बड़ा डार्क बिजनेस है दोस्तों अब दोस्तों according to Indian law के इसाब से एक law बनाया गया है हर स्टेट में और उसी स्टेट की government ये decide करेगी कि कौन से स्टेट में दारू बैन करना है या फिर नहीं करना है तो according to Indian law के इसाब से गुजरात, बिहार, मिजोरम और नागालेंड ये चार स्टेट में दारू पूरी तरह से बैन है यहाँ पे नहीं आप इलकोहल बेच सकते हो नहीं खरीच सकते हो और जाहिर सी बात है जिस स्टेट में इलकोहल बैन हो वहाँ पे इलकोहल ड्रिंक भी कोई नहीं कर सकता है अब दोस्तों ये चार स्टेट को छोड़के बाकी सारे स्टेट में चाहे वो पर बात करें point of view की तो ऐसे बहुत सारी states हैं और states में बहुत सारी villages हैं जो ये चाहते हैं कि उनके area में बैन हो जाए alcohol पूरी तरह से महाराष्ट के चंदरपुर जिलो में 5000 महिलाओं ने ये प्रोटेस्ट किया कि हमारे इस area में पूरी तरह से दारू बैन हो जाए तो वहां के गवर्मेंट ने as per the महाराष्ट प्रोविजन एक्ट 1949 के तहट वहां पे alcohol को बैन कर दिया गया सन 2015 में सन 2015 में पुलिस प्रसाशन को भी throw analyzer टूल भी दिया गया अब दोस्तों जिसको पता नहीं होगा कि throw analyzer टूल क्या है तो इससे ये पताय लगा जाता है कि किसी बंदे न अगर alcohol का 7 किया हुआ है तो इससे percentage को पता लगया जा सकता है कि किस बंदे ने कितना alcohol का 7 किया हुआ है सन 2015 में पुलिस प्रसाशन द्वारा बहुत ही अच्छा काम किया गया चंद्रपूर जिलो में 2 करोन रुपया का माल जब्त किया गया और 500 लोगों की गिरफतारी की सन 2015 से 2020 में क्या सुधरा हुए है इस जिले में उसकी एक रिपोर्ट पब्लिक की है तो वहां के district magistrate मार्च सन 2020 को एक रिपोर्ट पब्लिक करते हैं और उस रिपोर्ट में सन 2010 और सन 2015 से पहले कि जो alcoholic case थी वो 12,000 थी और सन 2015 यानि बेन लगने के बाद सन 2015 और सन 2020 तक की रिप रिपोर्ट में 37,000 केसे थी यानि बेन लगने के बाद भी वहां के government द्वारा किया गया काम जीरो था ये रिपोर्ट देखने के बाद वहां की state government ने जोन सन 2021 को चंदरपुर जिलो को alcoholic free कर दिया गया यानि वहां पे जो band था वो band को हटा दिया गया state government का ये कहना है कि कुछ 5 सालों में भी ज़्यादा बदलाव देखने को मिला नहीं है और ज़्यादा तर काला बाजारी ही बढ़ी है कुछ ज़्यादा बदलाव हुए नहीं है और उससे government का loss हो रहा है ये कहकर वहां पे band को हटा दिया गया 5 सालों से band लगा हुआ था संदोजार 15 और संदोजार 20 से तो वहां की police क्या कर रही थी वहां पे state government क्या कर रहा था और वहां के जिला magistrate क्या कर रहे थे आप दोस्तों ऐसा बोल सकते हो कि ये बस एक tag था band का actual में कुछ काम हुआ नहीं और अगर काम हुआ होता तो result दिखता क्योंकि हर काम का एक result होता है और अगर result ही ना हो तो वो काम का कोई मतलब नहीं होता है सेम चीज़ दोस्तों गुजरात में 1 मही 1960 से alcohol band है पर दमन जैसे बीच पर और सहर में आप चले आओगे तो वहां पे आपको alcohol बिक्ता हुआ नजर आएगा वहां पे भी एक बस band का tag लगा हुआ है पर actual में गौर्मेंट दोरा कोई काम होता नहीं है और काला बाजारी ही होती है गौर्मेंट को ऊपर दिखाय जाता है कि यहां पे कुछ नहीं है पर नीचे के label में जो पुलिस प्रसासन काम कर रही है जो जिला मजे स्टेट काम कर र दोस्तों आज भी वहां पे लोगों की अवैध तरीके से मौत हो रही है देशी दारू पीने की वज़े से कुछ 2,55,000 केस दर्ज हुए है अभी तक मामला दर्ज हुआ है और 1,67,000 लोगों की गिरफतारी भी हो चुकी है अभी तक पर वहां की गौर्मेंट क्या काम कर रही हर 2,3 महिने में आपको कुछ निउस चैनल और कुछ अकबारों में कुछ छोटी सी हेडलाइन ऐसी नजर आ जाएगी जहां पर पता चलता है कि कुछ 50 लोगों की मौत हो चुकी है, 100 लोगों की मौत हो चुकी है देशी दारू पीने की वज़े से और अगर गौर्मेंट, ब बहुत सारे इथेनोल, मेथेनोल, यूरिया और ऑक्सीटोसिन जैसे केमिकन को मिला के बनाया जाता है और आज भी इसे विलेजेस में और बहुत सारे सिटीज में इसको पीने लग रहे हैं लोग क्योंकि ये बहुत ही सस्ती दारू मिलती है कुछ 40-50 रुपया का मिल जाता ह और लोग उसको पीने लग रहे हैं और जिसकी वज़ा से उनकी मौत होने लग रही है पर इसमें भी कोई पुलिस प्रसासन और गौर्मेंट द्वारा कोई रोप टोप नहीं है वही दोस्तों 8 फरवरी संद 2019 को उत्राखंड के हरी द्वार जिले में देशी दारू पीने की वज़ा से 16 लोगों की मौत हो गई और 7 लोग हॉस्पिटल में हैं बताया जाता है कि कुछ पार्टी और फंक्सन में गए हुए थे ये लोग और वहाँ पे उनको देशी दारू मिली जिसकी वज़ा से ये पीने की वज़ा से उनकी मौत हो गई 12 अगस्त सन 2022 को बिहार के छपरा में 5 लोगों की मौत हो गई देशी दारू पीने की वज़ा से और इसके पहले 7 दिन पहले 13 लोगों की मौत होई थी देशी दारू पीने की वज़ा से सन AIowar 2016 से दारू बेन है बीहार में लेकिन आज भी वहां पे देशी दारू पीने की वज़़े से लोगों की मौत हो रही है पुलिस प्रससेन क्या काम कर रही है और वहां की गॉर्मेंट क्या काम कर रही है जाने जा रही है एक दो तीन नहीं वो भी 20-20 जाने जा रही है हफते भर में 28 जुलाई सन 2022 गुजरात के अंदाबाद सहर में 42 लोगों की मौत हो गई देशी दारू पीने की वज़े से सो लोग अस्पताल में हैं वहीं दोस्तों हम्दाबाद से 150 किलो मेटर दूर बोटाद के सोजित गाउं में 11 लोगों की मौत हो गई देशी दारू पीने की वज़ा से और ये भी केस दरज हुआ है कि एक एक फैमिली में 2-3-3 लोगों की मौत एक साथ हुई है बहुत सारे लोग बेघर हो गए है वहां के सरपंच का कहना ये है कि हमने पुलिस प्रसाशन और विधायक जी से बहुत बार अपील किया बहुत बार चिठिया भी लिखी और वहां पे हमने जाके बहुत बार केज भी दरज कराया कि यहां पे खुले आँग देशी दारू बीक रही है हमारे गाऊँ में पर किसी के दवारा कोई भी प्रोटेस्ट नहीं किया गया कोई हमको मदद नहीं मिली और यहां तक कि ये हमारा ही मोढ़न कराना चाहते हैं पुलिस वाले कोई भी मदद नहीं किये और नहीं कोई action लिए सरपंच का ये कहना है अब देखा जाए तो गुजरात में दारू बैन है लेकिन फिर भी 42 लोगों की मौत हो जा रही है दोस्तो रिकॉर्ड बहुत बड़े हैं अगर मैं आपको बताने जाऊंगा तो वीडियो इतने लंबी बन जाएगी कि रिकॉर्ड खतम नहीं होगी हमेशा कुछ ना कुछ होता रहता है पर किसे भी गौर्मेंट के द्वारा इस चीज को देखाई नहीं जा रहा है आप तक भी ये बाते कुछ न्यूस चैनल द्वारा पता चलती होगी लेकिन फिर दो-तीन दिनों बाद इस चीज को दबा दिया जाता है कुछ अलग ही मुद्देपी बात होने लगती है पर उनका क्या जिनके घर में ये मातम मनाये जा रही है अब उनके घर को कौन देखेगा गौर्मेंट क्या कर रही है और पुलिस प्रसासन क्या कर रहा है समाजिक गतविदियो को देख रेक करना पुलिस प्रसासन का काम है लेकिन अगर पुलिस प्रसासन ही लापरवा हो जाए तो समाज में क्रिमिनल सी बनेंगे और समाज में एक क्रिमिनल ही पैदा होंगे लोग और इससे समाजिक अपदाय बहुत जादा ही बढ़ेंगी क्योंकि अगर लोगों की मौत हो रही है तो जाहिर सी बात है कि पुलिस प्रसासन क्या कर रही है 26 जनवरी संदोहजार 22 को उत्तर प्रदेश की राय बरेली में देशी दारू पीने की वज़े से 6 लोगों की मौत 5 नौबर संदोहजार 20 में हरियाना में 20 लोगों की जान गई 3 दिनों के अंदर देशी दारू पीने की वज़े से 15 अक्टूबर संदोहजार 20 MPK उज्जैन में देसी दारू पीने की वज़े से 15 लोगों की मौत हो गई और 31 जुलाई सन 2020 को हरियाणा में देसी दारू पीने की वज़े से 35 लोगों की मौत 31 जुलाई सन 2020 में पंजाब में देसी दारू पीने की वज़े से 38 लोगों की मौत हो गई दोस्तो रिकॉर्ड बहुत लंबे हैं ये मैं आपको एक साल पीछे की हिस्ट्री बता रहा हूँ अगर हिस्ट्री बताने जाओ दो तीन साल पहले की तो हजारों की तादाज में लोग आजाएंगे मरने वालों की संख्या तो अगर बात की जाए जब इतने लोग मरी रहे हैं तो गोर्णेंट क्यों इसको बेहन नहीं कर रही है सभी राज़यों में क्योंकि वह कोई भी राजी हो चाये वह उत्तरप्रदेश हो, पंजाब हो, हरियाना हो या फिर तमिनाडू हो, असम हो, बिहार हो कोई भी राजी हो सारे राज्यों में लोग मरी रहे हैं देशी दारू पीने की वज़े से जहरेली दारू पीले की वज़े से लोगों की मौत हो रही है तो गॉर्मेंट क्यों इसको बैन नहीं करना चाहती और परसनल में एक टीम क्यों नहीं बैठा रही है तो इसका एक मेन रीजन है वो है इसके पीछे की मार्केटिंग क्योंकि करोणों रुपए गौर्मेंट इससे हर साल revenue जनरेट करती है मैं आपको एक हिस्टी बता रहा हूँ सन 2019 और सन 2020 के बीच की हिस्टी कौन से स्टेट ने कितनी revenue जनरेट की हुई है गौर्मेंट एलकोहल के उपर GST नहीं लगाती है ये लगाती है कि exercise duty ये exercise duty अलग-अलग states में गौर्मेंट खुद प्रोवाइड करती है और वो exercise duty 20-25 या 30% के बीच में होती है वो product के price के इसाब से हर state government ने एक अबकारी विभाग बनाया हुआ है वो अबकारी विभाग ये देखती है कि कौन से state ने कितना revenue generate किया हुआ है हर साल ये सभी state अपना अलग-अलग department बना के रखे हुआ है उत्तर प्रदेश का अलग होगा हैदराबाद का अलग होगा सभी अलग-अलग states ने अलग-अलग अबकारी विभाग बना के रखा हुआ है तो 2020 और 2021 के report के इसाब से उत्तर प्रदेश ने 30,61 करोण की revenue जन्रेट की है करनाटका ने 20,950 करोण की revenue जन्रेट की हुई है महराष्ट्रा ने 17,477 करोण की revenue जन्रेट की हुई है मध्य प्रदेश ने 13,000 करोण की revenue जन्रेट की हुई है वहीं वेस्ट वंगाल ने 11,873 तेलंकाना ने 10,901 करोण राजस्थान ने 10,500 करोण आंध्रप्रदेश ने 8,518 करोण हर्याना ने 7,000 करोण तमिंडाडू 7,662 करोण की रिविन्यूजन रेट की हुई है तो ये है दोस्तों में रिजन हर स्टेट में एलकोहल ना बैन होने का रिजन क्योंकि गोर्मेंट सोसती है कि अगर 2-4 लोग मर रहे हैं और उससे हमारा करोणो का अगर फायदा हो रहा है तो हम एलकोहल क्यों बैन करें इसकी वज़े से बहुत सारे लोगों की मौत हो रही है और ये तो मैंने आपको बता है ये तो official data है इसके पीछे का dark marketing कितना खतरनाक होगा वो आप सोज भी नहीं सकते हो बहुत सारे लोग इसी चीज से corrupt होके उनका घर चलता होगा बहुत सारे पुलिस वाले, बहुत सारे जिला परिसर ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो corruption का सिकार होंगे इसी के वज़े से क्योंकि official data में जब इतने की कमाई है तो disruption तो होता ही होगा क्योंकि जब बैन हुए जगहों पे, जब revenue generate हो रही है, तो जहाँ बैन नहीं हुई है वहाँ कित्ती revenue generate hoई होगी कितने सारे ऐसे दारु के एड़े होगे जो un-official होगे गौर्मिन्ट के पास उनका कोई डेटाबेस नहीं होगा और ऐसे बहुत सारे पुलिस करमचारी होंगे जो वहाँ से रिस्वत की मांग करते होंगे जाजात तर यही होता है कि जो बैन हुए स्टेट्स होते हैं जैसे बिहार, गुजरात और मिजोरम और नागा लेंड ऐसे बहुत सारे जो स्टेट्स हैं, जो बैन हैं वहाँ पर यही होता होगा क्योंकि अवध तरीके से तो काला बाजारी होती ही होगी और ऐसा होई ना कि पुलिस वालों को पता ही ना हो क्योंकि जिस स्टेट्स में पुलिस करमचारी हो उस स्टेट्स में अगर कोई भी काला बजारी हो रही हो वो भी अलिकोहल की तो ऐसा होई नहीं सकता दोस्तों कि पुलिस प्रसासन को पता ना हो बस ये चीज उपर बताई नहीं जाती है नीचे ही दबा दिये जाता है झाल झाल